हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 21 जनवरी 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, ट्राइबल लाइवलीहुड जनरेशन के लिए IFFDC के साथ किसने एक एमओयू साइन किया है? तो IFFDC इसके साथ एमओयू साइन किया है ट्राइफेड ने। किसने? ट्राइफेड ने। ट्राइफेड और IFFDC ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ट्राइबल लाइवलीहुड जनरेशन के लिए। न्यूज़ देख लीजिए आप, ट्राइफेड और IFFDC यानी Indian farm forestry development cooperative limited, इनके बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है ताकि जो ट्राइबल कम्युनिटी है उसकी लाइवलीहुड कंडीशन को बेहतर किया जाए। इसके लिए कई सारे livelihood generation programme initiatives launch किए जाएंगे। सिर्फ इतना ही नहीं इस एमओयू में है, बल्कि ये भी कहा जाएगा कि जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के इनिशिएटिव्स हैं उनको ट्राइबल वेलफेयर के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं, ट्राइबल डेवलपमेंट्स के लिए उसको भी कैसे एग्जीक्यूट किया जाए या फिर क्रियान्वित किया जाए, उसके विषय में भी ये लोग सहयोग करेंगे। ट्राइफेड की बात करें, tribal cooperative marketing federation of India 1987 में स्थापना हुई थी 1984 के एक्ट के तहत। ये एक्ट देख लीजिए, multi state cooperative societies act 1984। TRIFED का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। रमेश चंद मीना इसके चेयरपर्सन हैं, आप इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21, क्या? एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21 ये एक एयरफोर्स एक्सरसाइज है, इंडिया और किस कंट्री के बीच में कंडक्ट की गई है? तो रिसेंटली डेजर्ट नाइट 21 ये एयरफोर्स एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस के बीच में कंडक्ट की गई है। किसके बीच में? इंडिया और फ्रांस के बीच में। कहाँ पर? जोधपुर में इंडिया और फ्रांस के बीच में डेजर्ट नाइट 21 एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है। ये एयर फोर्सेस के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है, आप याद रखिएगा। इंडियन एयरफोर्स और जो फ्रांस की एयर एंड स्पेस फोर्स है वो पार्टिसिपेट करती है इसमें। देखिए गरुड़ एक्सरसाइज होती है, वो भी इंडिया और फ्रांस के बीच में एयरफोर्स एक्सरसाइज है। गरुड़, गरुड़ का एडिशनल जो रूप है उसको कहते हैं डेजर्ट नाइट 21 एक्सरसाइज। 2021 में हो रही है इसलिए 21 ऐड किया गया है, वरना 20 भी रहता है। डेजर्ट नाइट याद रखिएगा आप। इसके अलावा इंडिया और फ्रांस के बीच में जो आर्मीज़ हैं उनके बीच में एक्सरसाइज शक्ति कंडक्ट की जाती है। जो नेवीज़ हैं उनके बीच में वरुणा एक्सरसाइज कंडक्ट होती है और एयरफोर्सेस गरुड़ा। तो ये तीन एक्सरसाइज हैं जिनको इंडिया और फ्रांस की नेवीज़, आर्मीज़ और एयरफोर्स के बीच में कंडक्ट किया जाता है। फ्रांस के विषय में जान लीजिए, ये वेस्टर्न यूरोप की कंट्री है फ्रांस। कैपिटल क्या है? पेरिस। करेंसी क्या है? यूरो या फिर CFP franc. France के प्राइम मिनिस्टर कौन है? सॉरी प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रोन। अब कुछ समय पहले इसके प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? जीन कास्टेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस कंट्री के क्लाइंबर्स ने हिस्ट्री बना दी है के टू पीक पर चढ़कर विंटर्स में? यानी अभी तक जो गॉडविन आस्टिन यानी के टू पीक जो है लद्दाख के गिलगित बाल्टिस्तान एरियाज में, उस पर अभी तक किसी ने विंटर में चढ़ाई नहीं की थी। लेकिन नेपाल, नेपाल की एक टीम ने, नेपाल की टीम ने ये इतिहास रच दिया है के टू पर विंटर में चढ़ाई करके। ये देख लीजिए, निर्मल पुर्जा, निर्मल पुर्जा की लीड में यानी हेड थे उस टीम के निर्मल पुर्जा। इस टीम ने लीड कर लिया है, चढ़ लिया है के टू पीक पर। ये सेकंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है के टू आफ्टर एवरेस्ट, जिसको सागर माथा कहते हैं नेपाल में। के टू की हाइट क्या है? 8611 मीटर। मैं आपको बता दूं, काराकोरम रेंजेस में गिलगित बाल्टिस्तान रीजन में ये के टू हाई, के टू पीक है। इंडिया की हाईएस्ट पीक कहा जाता है के टू को, हालांकि पीओके में पड़ती है, इसलिए कई बार कंचनजंगा आपने लिखा हुआ देखा होगा। क्योंकि नेपाल की टीम ने फतेह की है विंटर में, तो नेपाल की बात कर लेते हैं। कैपिटल है काठमांडू, करेंसी क्या है? नेपालीज रुपी, नेपालीज रुपी। नेपाल के पीएम कौन है? खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। प्रेसिडेंट कौन है नेपाल की? विद्या देवी भंडारी। ये है आपका मैप में नेपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्टोरिक स्टैचूज एंड मॉन्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए किस कंट्री ने एक नया लॉ अनवील किया है? तो हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट्स एंड स्टैचूज को प्रोटेक्ट करने के लिए यूके द्वारा एक नया लॉ अनवील किया गया है। पढ़ लेते हैं। यूके गवर्नमेंट ने एक नया कानून पास किया गया है इंग्लैंड की कल्चरल और हिस्टोरिक हेरिटेज को प्रोटेक्ट करने के लिए। मैं आपको बता दूं, कुछ समय पहले ही यूएस में जॉर्ज फ्लॉयड करके एक पर्सन थे, उनकी हत्या कर दी गई थी, जिसके अगेंस्ट में एक ब्लैक लाइव्स मैटर मूवमेंट चला था। क्या? Black lives matter movement US से स्टार्ट हुआ था, जिसके बाद वो यूके में भी फैल गया। तो वहाँ पर यूके में महात्मा गांधी समेत कई सारे स्टैचूज थे जिनको तोड़ दिया गया या फिर नुकसान पहुंचाया गया। एक फेमस स्लेव ट्रेडर्स थे, गुलाम व्यापारी एडवर्ड कॉल्स्टन, इनके स्टैचू को तो गिरा दिया गया और नदी में फेंक दिया गया। तो उन स्टैचूज की रक्षा करने के लिए यूके गवर्नमेंट द्वारा एक लॉ अनवील किया गया है, आप याद रखिएगा। और जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या के बाद ब्लैक लाइव्स मैटर मूवमेंट चला था, कहाँ पे? यूएस में। यूके की बात करें तो यूनाइटेड किंगडम इतनी सारी कंट्री से मिलकर बना है। कैपिटल क्या है? लंदन है। करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और यूके के पीएम कौन है? Boris Johnson. नेक्स्ट क्वेश्चन है, Manohar Parrikar off the record book recently किसके द्वारा रिलीज की गई है? तो Manohar Parrikar off the record book को रिलीज किया गया है प्रमोद सावंत, जो कि गोवा के चीफ मिनिस्टर हैं। ये देख लीजिए, प्रमोद सावंत जी ने Manohar Parrikar off the record book को रिलीज किया है। एक मैनेजर्स ब्रेंगेजा, मैनेजर्स ब्रेंगेजा हॉल है, कहाँ पर? पणजी में, वहीं पर इस बुक को रिलीज किया गया है। इस बुक को लिखा किसने है? तो सुभा प्रभु, सुभा प्रभु ने Manohar Parrikar off the record book को लिखा है। इस बुक में मेनली ये बताया गया है ऐसी लाइमलाइट जो मनोहर पारिकर के विषय में लोगों को पता नहीं है, इस बुक में वो बताई गई है। सीएम कौन है गोवा के जिन्होंने ये लॉन्च की है? प्रमोद सावंत। गोवा के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, जो कि महाराष्ट्र के भी गवर्नर हैं। ये मैप में आप गोवा देख सकते हैं। गोवा लिबरेशन डे यानी गोवा मुक्ति दिवस नाइनटीन दिसंबर 1961 को मनाया जाता है। और गोवा भारत का छब्बीसवां राज्य बना था, कब बना था? 1987 बना था। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश ने रिस्पॉन्सिबल टूरिस्ट टूरिज्म इनिशिएटिव के लिए किस स्टेट गवर्नमेंट के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है? तो रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म इनिशिएटिव के लिए मध्य प्रदेश और केरल ने, किसने? मध्य प्रदेश और केरल ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। ये देख लीजिए, एमपी और केरला इन दोनों के बीच में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए एमओयू साइन किया गया है। इसके लिए जो केरल का 16 पॉइंट प्रोग्राम है, 16 पॉइंट प्रोग्राम टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए केरल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था, उसके तहत एक ज्वाइंट डिक्लेरेशन रिलीज किया गया है एमपी और केरल द्वारा। जो एमपी की टूरिज्म मिनिस्टर हैं उषा ठाकुर और जो केरला के टूरिज्म मिनिस्टर हैं उन्होंने ये एमओयू एक्सचेंज किया है। एमपी की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और आपको याद होगा इंडिया की first hot balloon wild life safari service कहाँ स्टार्ट हुई? एमपी के बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। ये मैप में आप एमपी देख सकते हैं। भोजताल कहाँ है? एमपी में ही, आप रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पहली बार बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। आपको पता ना महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? तो ये है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में है महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहाँ पर पहली बार बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है? तो दार्जिलिंग वाइल्ड लाइफ डिवीजन द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा फरवरी में। देखिए पार्टिसिपेशन फीस कितनी है? फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। यहाँ पर रुकने का, खाने का, लॉजिंग का सब कुछ आपको इसी फाइव थाउजेंड में इंक्लूज है। तो आप देखिएगा महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पहली बार बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जा रहा है जो कि वेस्ट बंगाल में है। वेस्ट बंगाल की बात करें तो मैप में देख सकते हैं आप वेस्ट बंगाल। सीएम कौन है? ममता बनर्जी। गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। और कोलकाता जो है इसकी कैपिटल वो हुगली रिवर के किनारे है, आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन यानी भाग्यता विकास मिशन लॉन्च किया गया है? सॉरी, भाग्यता नहीं है, बागायत विकास मिशन है। तो रिसेंटली गुजरात ने, गुजरात के जो सीएम हैं विजय रूपाणी, इनके द्वारा हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन यानी बागायत विकास मिशन लॉन्च किया गया है गांधीनगर में। इसका मेन पर्पस है हॉर्टिकल्चर फार्मिंग के माध्यम से जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम को डबल करना। तो मेडिसिनल और हॉर्टिकल्चर फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाएगा गुजरात में, जिसके लिए हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट मिशन गुजरात में लॉन्च किया गया है। इसमें क्या होगा, जो गवर्नमेंट की फालतू पड़ी हुई लैंड है वो तीस वर्षों के लिए लीज पर दी जाएगी फार्मर्स को, वहाँ पर मेडिसिनल क्रॉप्स और हॉर्टिकल्चर का कल्टीवेशन किया जाएगा। मैं आपको बता दूँ, ये सारी जितनी भी लीज पर देने वाली लैंड है इसकी जानकारी गुजरात गवर्नमेंट के आई खेदुत पोर्टल पर अवेलेबल रहेगी। ये जो लीज पर ज़मीन दी जाएगी ये हंड्रेड रुपीज़ पर ईयर से लेकर फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर ईयर तक दी जाएगी, छः वर्षों से लेकर तीस वर्षों तक। तो इतना याद रखिएगा। Horticulture development mission Gujarat government ने लॉन्च किया है। गुजरात की बात कर लेते हैं, ये है मैप में गुजरात।
लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन है गुजरात की, आप याद रखिएगा। सीएम कौन है? विजय रूपानी। गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। वर्ल्ड का largest hybrid renewable energy park recently Kutch में इनॉग्रेट किया गया है। और वर्ल्ड का सॉरी इंडिया का पहला ग्रीन रेलवे स्टेशन जिसका नाम है केवडिया, वो भी गुजरात में ही इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरेवाड़ा जू रिसेंटली इसका नाम बदलकर बाला साहब ठाकरे जूलॉजिकल पार्क रख दिया गया है। आपको बताना गोरेवाड़ा जू या फिर बाला साहब ठाकरे जूलॉजिकल पार्क कहाँ स्थित है? तो ये नागपुर में स्थित है। कहाँ पर? नागपुर में। जान लेते हैं। रिसेंटली महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कहा है कि वो जो नागपुर के गोरेवाड़ा इंटरनेशनल जू है उसका नाम बदलकर बाला साहब ठाकरे जूलॉजिकल पार्क कर देगा। देखिए ये जो गोरेवाड़ा जू है या फिर बाला साहब ठाकरे जूलॉजिकल पार्क है, इसका इनॉग्रेशन 26 जनवरी को किया जाएगा, जिस दिन हम लोग वेबसाइट लॉन्च कर रहे हैं। इसके द्वारा उद्धव ठाकरे द्वारा किया जाएगा। मैं आपको बता दूँ 2019 के सितंबर में ये जो गोरेवाड़ा जू था, यहाँ पर हमारे minister of environment forest and climate change Prakash Javadekar ji द्वारा एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बायो पार्क का इनॉग्रेशन किया गया था, जो कि अभी तक बन रहा है। इनॉग्रेशन नहीं, फाउंडेशन स्टोन स्टोन जो है ले डाउन किया गया था। तो गोरेवाड़ा जू नागपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीएल बैंक के दोबारा से एमडी एंड सीईओ कौन अपॉइंट हो गए हैं? तो फिर से आरबीएल बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? विश्ववीर आहूजा। कौन? विश्ववीर आहूजा। ये देखिए आरबीएल बैंक के बोर्ड मेंबर्स ने जो विश्ववीर आहूजा जी हैं उनको दोबारा अपॉइंट कर दिया है एमडी एंड सीईओ। कितने वर्षों के लिए? तीन वर्षों के लिए, क्योंकि आरबीआई के तहत कोई भी पर्सन तीन वर्षों से ज़्यादा के लिए एमडी एंड सीईओ नहीं बन सकता है प्राइवेट बैंक का। ये हैं विश्ववीर आहूजा, ये आरबीएल बैंक के फिर से एमडी एंड सीईओ बन गए हैं। 2010 से यही एमडी एंड सीईओ हैं आरबीएल बैंक के। उसके पहले बैंक ऑफ अमेरिका के एमडी एंड सीईओ थे। आरबीएल बैंक की बात करें तो पहले इसका नाम था रत्नाकर बैंक लिमिटेड। स्थापना हुई थी 1943 में, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। और एमडी एंड सीईओ कौन बन गए हैं? विश्ववीर आहूजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये है फेमस पर्सनालिटीज, रिसेंटली इनका निधन हो गया। पहली है डॉक्टर वी शांता और दूसरे हैं कमल मोरारका। ये देख लीजिए यहाँ पे, जानी मानी इंडियन ऑन्कोलॉजिस्ट जो कैंसर का इलाज करते हैं, ऑन्कोलॉजिस्ट कहते हैं उनको, डॉक्टर वी शांता, इनका निधन हो गया। और मैं आपको बता दूं ये जो अद्यर कैंसर इंस्टीट्यूट चेन्नई में था उसकी चेयरपर्सन रह चुकी थी। ये हैं डॉक्टर वी शांता, इनको 2016 में पद्म विभूषण दिया गया था, आपको इतना पता होना चाहिए। दूसरे हैं कमल मोरारका, ये जो समाजवादी जनता पार्टी थी राष्ट्रीय, उसके प्रेसिडेंट रह चुके हैं, जाने माने इंडस्ट्रियलिस्ट थे और पॉलिटिशियन थे। इवन आपके राज्यसभा मेंबर भी बने थे कमल मोरारका two thousand six sorry nineteen eighty eight के दौरान। तो कमल मोरारका, इनका नाम याद रखिएगा, और डॉक्टर वी शांता, दोनों का निधन हो गया है रिसेंटली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट के नए चेयरपर्सन कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो सोमनाथ टेम्पल कहाँ है? गुजरात में। इसके नए चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए हैं पीएम मोदी।
देख, देख लेते हैं। रिसेंटली पीएम मोदी को सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट का नया चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है। सोमनाथ जो टेम्पल है गुजरात के गिर सोमनाथ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। पीएम मोरारजी देसाई के बाद पीएम मोदी दूसरे प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट का चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है। पीएम मोदी से पहले कौन था? तो केशुभाई पटेल। केशुभाई पटेल अभी तक इसके सोमनाथ टेम्पल ट्रस्ट के चेयरपर्सन थे, उनका कुछ समय पहले देहांत हो गया, तो अब पीएम मोदी इसके चेयरपर्सन होंगे। सोमनाथ टेम्पल आप सभी को पता है, जो बारह ज्योतिर्लिंग है भगवान शिव के, उनमें से पहला है सोमनाथ टेम्पल, गुजरात में स्थित है, आपको ये जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आयुष मिनिस्ट्री में जो श्रीपद यशो नायक जी, उनका रोड एक्सीडेंट हो गया तो वो एडमिट हो गए हैं। तो आपको बताना है आयुष मिनिस्ट्री का एडिशनल चार्ज किसको दिया गया है? किरण रिजिजू। किरण रिजिजू को आयुष मिनिस्ट्री का एडिशनल चार्ज दिया गया है। ये देख लीजिए, Kiren Rijiju ji ministry of Ayush के अब मिनिस्टर भी होंगे और तब तक मिनिस्टर बने रहेंगे जब तक आपके श्रीपद यशो नायक जी डिस्चार्ज नहीं हो जाते हैं, ऐसा कहा है हमारे प्रेसिडेंट ने। आयुष मिनिस्ट्री, आयुष का फुल फॉर्म देख लीजिए, Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani, Siddha, homeopathy, ये है आयुष का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, inter country transport vehicle rules 2021 notify कर दिए गए हैं। आपको बताना है इसके तहत जो परमिट दिया जाएगा उसकी वैलिडिटी कितनी होगी। तो inter country transport vehicle rules 2021 के तहत जो परमिट दिया जाएगा उसकी वैलिडिटी होगी एक वर्ष। कितनी? एक वर्ष। ये देख लीजिए, ministry of road transport and highway ने inter country transport vehicle rules 2021 release कर दिए हैं। इसका पर्पस है या फिर इसका उद्देश्य ये है कंट्रीज़ के बीच में, हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके बीच में पैसेंजर्स और गुड्स का परिवहन करना। देखिए जो स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ होंगी उनको ये पावर दी गई है कि जो भी ट्रांसपोर्ट परमिट्स हैं वो दे सकें। ये ट्रांसपोर्ट परमिट जो है एक वर्ष के लिए दिए जाएंगे और जब इनका रिन्यूएबल होगा तो वो पाँच वर्ष के लिए वैलिड रहेगा। तो ये जरूर याद रखिएगा, एक वर्ष के लिए दिए जाएंगे और रिन्यूएबल होगा तो पाँच वर्ष के लिए वैलिड रहेगा। तो inter country transport vehicle rules, इसका मेन पर्पज़ यही है कि नेबरिंग कंट्रीज़ के बीच में ट्रांसपोर्ट को प्रमोट करना। और ये जो नोटिफिकेशन किया गया है रूल्स का वो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के तहत किया गया है, आपको इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा, इनके द्वारा एलएनजी ट्रक लोडिंग यूनिट जो कि सेल इंडिया का ट्रक लोडिंग यूनिट है, ये किस इंडियन स्टेट में इनॉग्रेट किया गया है? तो सेल इंडिया के एलएनजी ट्रक लोडिंग यूनिट का इनॉग्रेशन किया गया है गुजरात, गुजरात के हजीरा में। ये देखिए, ये है सेल इंडिया का ट्रक और गुजरात के हजीरा में एक सेल इंडिया के एलएनजी ट्रक लोडिंग यूनिट का इनॉग्रेशन किया है धर्मेंद्र प्रधान ने। जितने भी ऑफ ग्रिड एरियाज़ हैं यानी ग्रिड कनेक्टेड एरियाज़ नहीं गुजरात के, वहाँ पर ये सेल इंडिया का ट्रक ले जाकर प्राकृतिक गैस लोगों को प्रोवाइड करेगा ताकि पोल्यूशन को कंट्रोल किया सके। सेल इंडिया इंडिया की कोई फर्म नहीं है, हालांकि इंडिया ऐड है इसका मतलब ये नहीं इंडिया की फर्म है, ये डच फर्म है, आप देखिएगा डच की कंपनी है सेल इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने वर्षों बाद ऑस्ट्रेलिया को हराया गया है इंडियन टीम, मतलब किसी भी टेस्ट टीम द्वारा ब्रिस्बेन टेस्ट में। तो रिसेंटली जो ब्रिस्बेन टेस्ट हुआ था वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया बत्तीस वर्षों बाद हारी है, थर्टी टू ईयर्स के बाद कोई सीरीज हारी है, आप यह देखिएगा। हालांकि ब्रिस्बेन में जो टेस्ट हुआ था वहाँ पर टेस्ट की भी बात करें तो बत्तीस वर्षों बाद ही हारी है। ऑस्ट्रेलिया सीरीज तो कई बार हार चुकी है यहाँ पर। ये देख लीजिए, इंडियन क्रिकेट टीम ने चौथे टेस्ट में जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हो रहा था वहाँ पर ब्रिस्बेन में ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया और दो एक से सीरीज भी जीत ली। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के मैच चल रहे थे, ये टेस्ट सीरीज होती है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। बॉर्डर गावस्कर नाम से ही आपको पता ही चल रहा होगा। तो इसमें इंडिया ने तीन सॉरी दो एक से जीत लिया और लास्ट मैच था ब्रिस्बेन में, वहाँ पर इंडिया ने बेहतरीन प्रदर्शन किया और इनको हरा दिया। फर्स्ट टाइम ऑस्ट्रेलिया हारी है बत्तीस वर्षों में, उसके पहले नाइनटीन एटी एट में हारी थी वेस्ट इंडीज़ के द्वारा। तो काफ़ी लंबे समय बाद ऑस्ट्रेलिया को ब्रिस्बेन में किसी ने टेस्ट हराया है, आप देखिएगा। इस इंडियन टीम के कैप्टन कौन थे? अजिंक्य रहाणे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो फेज थ्री है वो लगभग एक वर्ष के दौरान, यानी जो दो हज़ार बीस इक्कीस है, इस एक वर्ष के दौरान कितने लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा और उसके लिए फंड एलोकेट किया गया है nine hundred forty eight point nine zero crore. तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत ये फंड एलोकेट किया कर दिया गया है एक वर्ष के लिए। इसके द्वारा आठ लाख लोगों को कौशल यानी स्किल्स प्रोवाइड किए जाएंगे। आप यहाँ पढ़ लीजिए, जो हमारे धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, minister of skill development and entrepreneurship द्वारा, इनके द्वारा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का थर्ड फेज लॉन्च कर दिया गया है सिक्स हंड्रेड डिस्ट्रिक्ट्स में। इसके द्वारा मैं आपको बता दूं, आठ लाख लोगों को, कितने? आठ लाख लोगों को एक वर्ष में इतनी लागत से आपकी ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। मैं इन ये देख लीजिए, आपने सिक्स हंड्रेड जो डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया गया है उसमें थ्री हंड्रेड प्लस कोर्सेज प्रोवाइड किए जाएंगे इंडियन यूथ को। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का ये थर्ड फेज है। इससे पहले दो एडिशन आ चुके हैं। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का फर्स्ट फेज दो हज़ार पंद्रह सोलह में रहा है, फिर सोलह से बीस के दौरान दूसरा फेज रहा है। अब ये तीसरा फेज लॉन्च किया गया है जिसमें आठ लाख लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। इस बार जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का थर्ड फेज है उसमें डिमांड ड्रिवन स्किल डेवलपमेंट पर, डिजिटल टेक्नोलॉजी पर और इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ पर फोकस किया जाएगा। ये आपको जरूर पता होना चाहिए। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ये आप देख सकते हैं यहाँ पर two thousand fifteen, sixteen जुलाई टू थाउजेंड फिफ्टीन में लॉन्च की गई थी। पर्पस था लोगों को स्किल प्रोवाइड करना। इसके तहत जो एवरेज अवार्ड दिया जाता है प्रत्येक पर्सन को वो आठ हज़ार रुपये दिया जाता है। टोटल बजट दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस के लिए लॉन्च किया गया था one billion, one twenty billion Indian rupees का। और पर्पस था पाँच वर्षों में यानी दो हज़ार सोलह से लेकर दो हज़ार बीस तक एक करोड़ यूथ को ट्रेनिंग प्रोवाइड करना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना मिनिस्ट्री तो पता ही है, स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप। पीछे बहुत शोर हो रहा है, अगर आप इग्नोर करें तो बेहतर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीसीबी ने रिसेंटली एक रिपोर्ट जारी की है, उसमें बताया है इंडिया ने दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान लगभग सात लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ पंद्रह टन का इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेट किया। आपको बताना है कितने वेस्ट, जो टोटल वेस्ट जनरेट किया उसका कितना परसेंटेज कलेक्ट किया गया है। तो सिर्फ दस परसेंट, कितना? दस परसेंट ही कलेक्ट किया गया है इस टोटल वेस्ट का। तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इतना जनरेट किया इंडिया ने, लेकिन कलेक्ट किया गया है दस परसेंट। ये देख लीजिए, सीपीसीबी ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी जिसके तहत दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान जितना भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेट हुआ है उसका टेन परसेंट ही कलेक्ट किया गया है। दो हज़ार सत्रह अठारह में इंडिया ने इतना जनरेट किया था और सिर्फ थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कलेक्ट किया गया था। इसका मतलब कलेक्शन अब बढ़ रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी के दौरान जो इंडिया का इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेशन है वो थर्टी टू परसेंट बढ़ गया है। ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार उन्नीस बीस के दौरान इंडिया का इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेशन थर्टी टू परसेंट बढ़ गया है, आपको ये जरूर याद रखना है। सीपीसीबी, सीपीसीबी का कहना है अपनी रिपोर्ट में कि कंपनी वही है, एरिया भी कंपनी का उतना ही है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बहुत जनरेट हो रहा है। यानी कि कंपनी की कैपेसिटी नहीं बढ़ी है लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का जनरेशन बढ़ गया है। सीपीसीबी आप यहाँ पढ़ लीजिए, central pollution control board, ministry of forest climate and environment forest and climate change के तहत चलता है। सितंबर नाइनटीन सेवेंटी फोर में सीपीसीबी की स्थापना हुई थी। किस एक्ट के द्वारा? वाटर एक्ट नाइनटीन सेवेंटी फोर के एक्ट के तहत इसकी स्थापना हुई थी और इसको पावर दी गई थी एयर एक्ट नाइनटीन एटी वन के तहत। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और सीपीसीबी के चेयरपर्सन कौन है? श्री शिवदास मीणा। आज बहुत शोर है पीछे, माफ़ करिएगा उसके लिए, इसीलिए वीडियो बहुत लेट हो गई आज। ये आज की दो वीडियो से क्वेश्चन है, आज की वीडियो से क्वेश्चन है। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।